नमस्कार। जब भी देश के किसी हिस्से में कोई बड़ा रेप केस होता है तो उसके खिलाफ आवाज़ें उठती हैं। आपको लगता है कि देश फिर से ढर्रे पर आ गया है, लेकिन जितने बड़े फैसले हुए हैं महिलाओं की सुरक्षा से जुड़े, चाहे वो विशाखा गाइडलाइंस हो, चाहे निर्भया फंड हो, इस तरह के जितने बड़े फैसले हुए हैं इस दिशा में, वो सब इन्हीं बड़े रेप केसेस के बाद उठे तूफान के चलते हुए हैं। हैदराबाद में जो वेटनरी डॉक्टर के साथ गैंग रेप के बाद हत्या कर दी गई, उसके बगल वाले राज्य तेलंगाना में ये हुआ। अब आंध्र प्रदेश में जगन मोहन रेड्डी सरकार ने एक नया कानून कैबिनेट से पास कर दिया है और वो नए कानून का नाम होगा दिशा कानून। दिशा इसलिए क्योंकि तेलंगाना की उस लड़की को, उस वेटनरी डॉक्टर को जो नाम दिया गया है, क्योंकि उसकी असली पहचान छुपाई गई है, उसको नाम दिया गया है दिशा। ऐसे में दिशा कानून की सबसे खास बात ये होगी कि 7 दिन में जांच, 14 दिन में सजा और 21 दिन के अंदर फांसी। ये बड़ी बात है इस कानून की। हालांकि दूसरा कानून और है जो विशेष अदालतों से जुड़ा है, उसके तहत जितने ज़िले हैं, 13 ज़िलों में विशेष अदालतें जो फास्ट ट्रैक होंगी वो गठित की जाएंगी और जितने भी महिलाओं से जुड़े मसले हैं, अत्याचार के, जुल्म के, चाहे वो तेजाब फेंकने की घटना हो, पॉक्सो के कानून में भी इस तरह की कड़ी जो प्रावधान किए गए हैं वो सारे इस विशेष अदालतों वाले कानून में प्रावधान कर दिए गए हैं। साथ ही साथ जो दिशा कानून है उसमें होगा ये कि जांच के लिए अगर भरपूर साक्ष्य उपलब्ध हैं, मोटे तौर पर दिख रहा है, तो 7 दिन के अंदर जो पुलिस टीम होगी उसको जांच करनी होगी। आमतौर पर होता ही है कि 1-2 महीने तो पुलिस इस थाने से उस थाने, उस थाने से इस थाने भेजती रहती है। एफआईआर करने में 2-3 दिन भी, कितना भी बड़ा केस हो, 2-3 दिन एफआईआर करने में निकाल देती है। ऐसे में ये तय किया गया है कि अगर साक्ष्य संभावित तौर पर दिख रहे हैं तो 7 दिन के अंदर जांच करनी होगी और 14 दिन के अंदर अदालती कार्रवाई पूरी करनी होगी। अदालतों को भी एक तरह से इस कानून की जद में लाया गया है कि उन्हें जो सुनवाई करनी है वो 14 दिन के अंदर ख़त्म कर देनी है। और अगर वो केस फांसी का बनता है, हीनियस क्राइम बनता है, गैंग रेप के बाद हत्या का कोई मामला है, तो जो फांसी का प्रावधान होगा, मोटे तौर पर ज़्यादातर मामलों में फांसी का प्रावधान किया गया है, 21 दिन के अंदर फांसी की सज़ा दे दी जाएगी। ये वाकई में अगर ये जो बिल है, क्योंकि ये लाया जाएगा अभी इसी सत्र में विधानसभा के, आंध्र प्रदेश की विधानसभा के, अगर ये लाया गया और पास हो गया तो देश में अपनी तरह का पहला कानून होगा जो 21 दिन के अंदर पीड़िता के घर वालों को एक तरह की राहत देगा कि न्याय मिल गया है, पीड़िता को न्याय मिलेगा, उसके घर वालों को राहत मिलेगी। और अगर ये कानून वहाँ कामयाब होता है तो मुझे लगता है कि देश के बाकी राज्य भी इसे फॉलो करेंगे। तो जगन मोहन रेड्डी सरकार को इस बिल को कैबिनेट में फ़िलहाल लाने के लिए बधाई। हम इस पर अपडेट करेंगे कि कब ये बिल वहाँ पर विधानसभा में लाया जाएगा और क्या ये पास होता है या इस पर कोई रोड़ा अटकाता है। देखते रहिए IndiaNews, सब्सक्राइब करें इन खबर। थैंक यू, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।